Welcome to English Baba channel. Class nine English poem number six है नो मैन are foreign. आज हम करेंगे इसके mcq क्वेश्चंस, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, what does the poet mean by they. जब वो पोएट कहता है बार बार दे, तो यहाँ पे दे का मतलब है ह्यूमन बींग्स, चाहे वो किसी भी कंट्री के हों। What does war do to them, जब आप वॉर करते हो, लड़ाई करते हो, तो आप क्या होता है, मेक्स देम स्टार्व। अब यहाँ पे वॉर होगा तो लोग एग्रीकल्चर नहीं कर पाएंगे, खेती बाड़ी नहीं कर पाएंगे और वो भूख से मरेंगे। What should we remember, हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? हमें ये दो बातों का ध्यान रखना चाहिए। नो मैन are foreign, कोई भी इंसान फॉरेन नहीं है, विदेशी नहीं है। नो कंट्रीज आर स्ट्रेंज, कोई भी कंट्री स्ट्रेंज नहीं है। तो पोएट ये कह रहे हैं कि सारे ही जो लोग हैं वो एक जैसे हैं और सारे कंट्री एक जैसे हैं। सो राइट आंसर होगा both A and B. What happens when we take arms against each other? Children, arms का मतलब होता है हथियार। जब हम एक दूसरे के खिलाफ हथियार उठा लेते हैं तो हम क्या कर रहे हैं? We defile the earth. Defile का मतलब है हम अपनी धरती माँ को गंदा कर रहे हैं एक दूसरे के खून से। What should we not do to others? हमें दूसरों के साथ क्या नहीं करना चाहिए? दूसरों के साथ हेट यानी कि नफरत नहीं करनी चाहिए। Who is the poet of this poem? No men are foreign के पोएट कौन है? James Kirkup. Whom should we hate? हमें किससे नफरत करनी चाहिए? हमारे ब्रदर से नहीं, हमारे एनिमी से नहीं, डेकोरेटिंग से नहीं। We should hate none. हमें किसी से भी हेट या नफरत नहीं करनी चाहिए। What are all people aware of? सब लोग किस चीज से अवेयर हैं, चाहे किसी भी कंट्री में हो। सन सबको सब जानते हैं, एयर हवा सब जानते हैं, पानी सब जानते हैं। सो राइट आंसर है all of the above. A single body breathes beneath all dash uniforms. वो कह रहे हैं चाहे कोई सोल्जर पाकिस्तान का हो, इंडिया का हो, जापान का हो, अमेरिका का हो, इनकी यूनिफॉर्म अलग-अलग हो सकती है, लेकिन उस यूनिफॉर्म के नीचे जो बॉडी है वो सबकी एक जैसी है। What should be discouraged according to the poem? Poem के हिसाब से किस चीज को डिस्करेज मतलब खत्म करना चाहिए? Ill practice of hatred and discrimination, जो नफरत फैलाना है या भेदभाव है, इसको हमें पूरी तरह से खत्म कर देना चाहिए। What does the poet ask the people to keep in mind in the last stanza? Last stanza में पोएट रीडर से क्या कहता, क्या कहता है? Not to pay attention to the words of hate by selfish people. कुछ स्वार्थी लोग ऐसे होते हैं जो नफरत फैला, फैलाते हैं, हिंदू मुसलमान करते हैं, कुछ और इस तरह की चीजें करते हैं, हमें उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए।
How is man vision clouded? आदमी की अकल पे पत्थर कब पड़ जाते हैं? By hate and narrow thinking, जब वो नफरत की चीजें सोचता है और जब उसकी सोच छोटी हो जाती है तब। What things are common in all the people? सारे लोगों में कॉमन क्या है? ठीक है, all are born and brought up, सब एक ही तरह पैदा होते हैं, सब लोग सोते हैं, रेस्ट करते हैं, सब लोग उसी हवा में सांस लेते हैं, ठीक है, और उसी तरह से सब लोग लास्ट में मर जाते हैं। सो राइट आंसर है all. Who instigates the ordinary people to hate? कौन आम इंसान में नफरत फैलाने की कोशिश करता है? जो सेल्फिश पीपल होते हैं अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए वो नफरत फैलाने की कोशिश करते हैं। What are the things in nature that a man needs to live with? Nature की कौन-कौन सी चीजों के साथ इंसान रहता है? सन के साथ रहता है, एयर के साथ रहता है, वाटर और प्लांट्स भी चाहिए। सो राइट आंसर होगा all. How do we pollute the earth according to the poet? Poet के हिसाब से हम अर्थ को कैसे पल्यूट, गंदा कर रहे हैं? By hating and killing others, एक दूसरे से नफरत करके और एक दूसरे को मार के। What is the poem emphasising? Poem किस बात पे जोर दे रही है? पोएम इस वाली बात पे जोर दे रही है कि ऑल पीपल आर इक्वल, चाहे कोई किसी भी कंट्री का हो, किसी भी टेरिटरी का हो, सब बराबर हैं। What message this poem convey? क्या पोएम दे रही, मैसेज दे रही है पोएम? इक्वालिटी एंड ब्रदरहुड, भाईचारे का और इक्वालिटी का। What is the central theme of the poem? इस poem no man are foreign का सेंट्रल थीम क्या है? ऑल मैन आर इक्वल, सभी इंसान बराबर हैं, कोई छोटा बड़ा नहीं है। Beneath different uniforms how many types of bodies breathe? अलग-अलग यूनिफॉर्म के नीचे एक ही तरह की बॉडी है, चाहे यूनिफॉर्म अलग-अलग कंट्री की क्यों ना हो। गाइज अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूँगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you guys. Next question, dash a single body breathes, what does this mean? ठीक है, इसका मतलब है we all breathe in the same way, हम सभी एक ही तरह से सांस लेते हैं। Like ours the land our brothers walk upon, who are brothers here? यहाँ पे ब्रदर्स किसके को कहा जा रहा है? सोल्जर्स को, चाहे किसी भी कंट्री का सोल्जर हो, सब हमारे भाई हैं, कोई भी अलग नहीं है। In which we all shall lie, this phrase denotes, इसका मतलब है लाइफ आफ्टर डेथ, मतलब जैसे हम सब पैदा होते हैं एक दिन हम सब मर जाएँगे। ठीक है, choose the antonym of the word domestic. Antonym मतलब, एंटोनिम मतलब अपोजिट वर्ड, तो अपोजिट वर्ड है डोमेस्टिक का फॉरेन।
What is the rhyme scheme of this poem? इस पोएम की कोई भी राइम स्कीम नहीं है क्योंकि ये फ्री वर्स में लिखी गई है। What should we not do to others? हमें दूसरों के साथ नफरत नहीं करनी चाहिए, यानी कि hate. What are we doing to the human earth को हम क्या कर रहे हैं? डिफाइल कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं, एक दूसरे से नफरत। In the end we all shall lie in earth, अंत में सभी को इसी धरती में मिल जाना है, मर जाना है। What should be discouraged, किस चीज को खत्म करना चाहिए? इल प्रैक्टिस ऑफ हेट्रेड, नफरत को और डिस्क्रिमिनेशन को खत्म कर देना चाहिए। What does hate do, जब नफरत है वो क्या फैलाती है? वो और ज्यादा नफरत फैलाती है और लोगों को डिवाइड कर देती है। What causes war, war किस वजह से होते हैं? नफरत की वजह से, हेट्रेड की वजह से लड़ाइयां होती हैं। पोएम किस बात पे एम्फेसाइज कर रही है? All people are equal. Children I am sorry, कुछ क्वेश्चंस मुझे ऐसा लग रहा है रिपीट हो गए हैं। How can strength be won, कैसे जीता जा सकता है ताकत को? By love. What message does the poet want to convey, क्या नो मैन are foreign में क्या मैसेज देना चाहते हैं वो? That, uh, all men are our brothers, जितने भी लोग हैं सब हमारे भाई हैं। गाइस इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। स्टार्टिंग में मैंने ये आपको बताया भी था। तो क्वेश्चन आपके सामने है, what should we not do to others, हमें दूसरों के साथ क्या नहीं करना चाहिए? लव नहीं करना चाहिए उनको, हेट नहीं करना चाहिए, केयर नहीं करना चाहिए, या उनसे मीट यानी मिलना नहीं चाहिए। तो आप चाहो तो अपने आंसर में ए बी सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.